हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करने वाले हैं Railway Group D exam 2019 से संबंधित ऑफिशियल वेबसाइट्स पर आई कुछ ऑफिशियल नोटिस के बारे में। तो क्या है जानकारी, सारी जानकारी आपको डिटेल में मालूम चल जाएगी। उससे पहले यदि अगर अभी तक आपने Umang Study यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा रेलवे भर्ती की हर पल की अपडेट के लिए। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक इन्फॉर्मेशन है कि जैसा कि आप सभी स्टूडेंट्स को पता होगा कि हम लोगों ने रेलवे में जितने भी तरह के एग्जाम्स होते हैं उन सभी एग्जामिनेशन को क्रैक करके आज रेलवे में जो वर्किंग एम्प्लॉयज़ हैं उनका हम लोगों ने इंटरव्यू किया है और सभी स्टूडेंट्स ने कहा है कि किसी भी एग्जाम को क्रैक करने में मॉक टेस्ट का एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है। और अभी आप सभी स्टूडेंट्स को बहुत ही ज़्यादा अच्छा ऑफर मिल रहा है। TESTBOOK का एली TESTBOOK पास मिल रहा है मात्र एक सौ पचहत्तर रुपये में, वहीं TESTBOOK का एली TESTBOOK पास प्रो मिल रहा है मात्र दो सौ तिरसठ रुपये में। तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में साथ ही कमेंट सेक्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करके हमारा कूपन कोड है UMANG10, इसको अप्लाई करिएगा, आपको पूरा बारह परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। उसके बाद आप इन प्राइसेज में TESTBOOK पास प्रो को परचेज कर पाएंगे। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने के लिए हम लोग आ चुके हैं आरआरसी सेंट्रल रेलवे के ऑफिशियल वेबसाइट पर और मैं एक बात आप सभी स्टूडेंट्स को बहुत ही ज़्यादा स्पष्ट और क्लियर बता देना चाहता हूं। ये बहुत ही ज़्यादा गंभीर, अ, मुद्दा है और बहुत ही ज़्यादा सीरियस इशू है फ्रेंड, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा आश्चर्य की बात है कि 2019 में जो भर्ती आई थी अभी तक हम लोगों को इस पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो बनाना पड़ रहा है। क्यों वीडियो बनाना पड़ रहा है? क्योंकि ये जो भर्ती है अभी तक पूरी तरह से पूरी नहीं हो पाई है। हो सकता है कि यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में ये एक सवाल आ सकता है कि सर यहाँ पे मैक्सिमम जो रिक्रूटमेंट है वो तो कंप्लीट हो चुकी है, कुछ सीटों पर भर्तियाँ पूरी नहीं हो पाई है, तो उसे क्या फ़र्क पड़ता है? देखिए फ़र्क पड़ता है फ्रेंड, जिस स्टूडेंट की भी ज्वाइनिंग नहीं हो पाती है ना, उसके ऊपर क्या बीतती है आप उसके बारे में कभी सोच के देखिएगा। और नई भर्ती में जो प्रक्रिया उस पुराने स्टूडेंट के साथ हो रही है ये आपके साथ नहीं होगी नई भर्ती में, इस बात की क्या गारंटी है। तो इसलिए हम सभी को मिल करके रेलवे से ये सवाल जरूर पूछना होगा कि आप लोग भर्तियों को समय से जरूर कंप्लीट करवाइए। आइए चलते हैं नोटिस को देखते हैं। यहाँ पे देखिएगा, ग्रुप डी का एक अलग से सेक्शन बना हुआ है जहाँ पे ग्रुप डी के सारे नोटिस आते हैं। ये देखेंगे यहाँ पे ब्लू कलर का हेडलाइन है, C N number R C एक बटे दो हज़ार उन्नीस, indicative centralise employment notice for level one post. जो भी ग्रुप डी का नोटिस होता है ये सारा नोटिस यहीं पे आता है। यहाँ पे देखिएगा न्यू का टैग लगा हुआ है और इसका हेडिंग है क्लिक here to view या download notice for appeal against medical unfit of the candidate. यानी कि हो क्या रहा फ्रेंड, जो रेलवे के द्वारा पहले वेटिंग जारी करवाया जाता था, रेलवे ने उस पर्टिकुलर वेटिंग के प्रावधान को खत्म कर दिया। यहाँ तक कि ग्रुप डी दो उन्नीस की भर्ती में इतना तक किया कि इन्होंने बी टू सी वन के मैक्सिमम पोस्ट को ही कम कर दिया। कम करने में भी थोड़ा सा दिमाग लगा दिया था इन्होंने। इन लोगों ने क्या किया था कि बी टू सी वन का जो पोस्ट था उसको घटा करके हायर मेडिकल स्टैंडर्ड वाली जो पोस्ट थी उसको इन्होंने बढ़ा दिया था और स्टूडेंट को ये दिखा दिया गया था कि टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी में किसी प्रकार का कोई बदलाव नहीं किया गया है। लेकिन इसका जो खामियाजा था उस समय ही हम लोगों ने बता दिया था कि कितना एडवर्स इफेक्ट इसका देखने को मिलेगा। और अभी वही हो रहा है कि मैक्सिमम स्टूडेंट की जो है उ-, उ-, उनका जो भी मेडिकल स्टैंडर्ड है उनको मेडिकल स्टैंडर्ड के बदले किसी प्रकार का कोई पोस्ट अलॉट नहीं हो पा रहा है। क्यों नहीं अलॉट हो रहा? क्योंकि पोस्ट ही अवेलेबल नहीं है। और कहीं ना कहीं यही सारी चीज़ें आप लोगों का 2024 वाली भर्ती में भी रिपीट होने को देखने को मिल रहा है कि टेक्नीशियन की जो भर्ती आई है वहां पर सी वन मेडिकल स्टैंडर्ड की जो पोस्टें हैं वो बहुत ही कम है।
तो इस नोटिस को हम लोगों ने टेलीग्राम पर भी डाल दिया है, तो आप चाहें तो वहाँ से भी डाउनलोड करके इस नोटिस को देख सकते हैं। यहाँ पे देखिएगा तो कुछ स्टूडेंट है जिनका कि रोल नंबर यहाँ पे मेंशन किया गया है। उसके बाद उन स्टूडेंट से कहा गया है कि आप लोग चाहे तो री मेडिकल भी क्लेम कर सकते हैं। हालांकि मैं आपको बता देना चाहता हूँ बहुत ही स्पष्ट और क्लियर कि री मेडिकल में भी बहुत कम संभावना होती है कि जो आपको मेडिकल स्टैंडर्ड मिला है वो मेडिकल स्टैंडर्ड आपका चेंज हो जाए। लेकिन आपको यदि अगर लगता है कि मेडिकल स्टैंडर्ड के लिए अप्लाई करना चाहिए री मेडिकल के लिए, तो आप सभी स्टूडेंट लोग जरूर अप्लाई करिएगा। यहाँ पे देखिएगा एक पीडीएफ अटैच किया गया है जहाँ पे स्टूडेंट्स का रोल नंबर बताया गया है। यहाँ पे देखिएगा सीरियल नंबर है, फिर रजिस्ट्रेशन नंबर है, फिर रोल नंबर है, फिर नाम है, फिर यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ है और यहाँ पे कौन सी कैटेगरी में फिट हुए हैं वो बताया गया। यहाँ पे देखिए कुछ स्टूडेंट को अनफिट भी डिक्लेयर किया गया है। तो ये जो सारा प्रॉब्लम है, एक तो इतना लंबा लंबा लिस्ट डीवी का निकाला जाता है, उसको इतना लंबे समय तक करवाया जाता है, ये सारा प्रॉब्लम एक झटके में सॉल्व हो सकता था वेटिंग लिस्ट के प्रावधान से। यदि अगर आपको वेटिंग लिस्ट का प्रावधान हटाना भी है तो कुछ ऐसे सिस्टम को लेकर के आइए जिससे कि स्टूडेंट को सहूलियत हो और आपको भी सहूलियत हो। ये नहीं कि 2019 की जो भर्ती है 2024 आ गया है और अभी तक ये भर्ती प्रक्रिया पूरी ही नहीं हो पाई है। वहीं आप दूसरी तरफ 2024 में भर्ती अनाउंस करते हैं और बोलते हैं कि 2025 में हम भर्ती फिर से अनाउंस करेंगे, जिसका मतलब 2024 की भर्ती को आप 2029 तक पूरा करेंगे और 2025 की भर्ती को आप 2030 तक पूरा करेंगे। क्योंकि जब तक रेलवे अपने काम के तरीकों से स्टूडेंट का विश्वास नहीं जीतती है तब तक केवल बोल करके स्टूडेंट्स का विश्वास जीत पाना रेलवे के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होगा। तो आप सभी स्टूडेंट्स को क्या लगता है कि रेलवे को इस पर्टिकुलर तरीके में सुधार लाने की आवश्यकता है, या फिर आपको लगता है कि नहीं सर, रेलवे भले देर लगा रही है लेकिन रेलवे का जो काम करने का तरीका है ये बहुत ही ज़्यादा सही है? इस पर अपना ओपिनियन जरूर दीजिएगा।